हेलो स्टूडेंट्स, अब हम बात करते हैं important characteristics of balanced growth की। सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक जो आता है वो है growth is evenly distributed across income spectrums and across different geographical regions. किसको हम बोलते हैं Balanced Growth? एक इकोनॉमी में अक्रॉस इनकम यानी इन इनकम के स्पेक्ट्रम में, यानी कि इनकम में भी अलग-अलग टाइप की इनकम हमको देखने को मिले एंड उस अलग-अलग टाइप में भी हम लोगों को ग्रोथ मिले। ऐसा ना हो कि पहले जो अगर हम कंपेयर करें तो 1990 के पहले जो इनकम डिस्ट्रीब्यूशन था वो अलग था। आज हम क्या देख रहे हैं, हर घर में एटलीस्ट 2 से 3 लोग जो जो घर के मेंबर्स हैं वो सब एम्प्लॉयड हैं। पहले ऐसा नहीं होता था, पहले फैमिली में सिर्फ एक एम्प्लॉयड होता था और उसके ऊपर पूरी डिपेंडेंसी बहुत ज़्यादा थी। तो ये जो इनकम का स्पेक्ट्रम है ये बढ़ गया, यानी कि वाइडन हो गया है, बड़ा हो गया है। इसके साथ साथ जोग्राफिकल रीजन्स में भी हम लोगों को डेवलपमेंट देखने को मिल रहे हैं। यानी कि पहले अगर हम देखें कि राजस्थान में सो सिर्फ, अ, अगर हम बोले अभी भी, हालांकि वैसे तो, अ, सर्विस सेक्टर्स बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, उसके टूरिज्म बहुत स्ट्रॉन्ग है, बट अब हम क्या देख रहे हैं वहाँ पे भी कुछ इंडस्ट्रीज सेटअप हो रही हैं, वहाँ पे भी IT sectors आ रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही क्षेत्र में जो है एक जोग्राफिकल रीजन अपने आप को एक्सपैंड कर रहा है, वो अलग-अलग एक्सपेंशंस भी देख रहे हैं जिसकी वजह से वहाँ का इनकम, उस स्टेट की इनकम भी ज़्यादा हो सके। दूसरा पॉइंट है the concept of economic growth finds its roots in the theories of aggregate demand and aggregate supply. Aggregate demand and aggregate supply जो है ये एक microeconomics का टॉपिक कहलाया जाता है। यानी कि हम एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई से हम ये बता सकते हैं कि हमारे देश में इन्फ्लेशन है, डिफ्लेशन है, स्टैगफ्लेशन है कि नहीं है। तो अगर इन्फ्लेशन, अगर अच्छा इन्फ्लेशन है, अच्छा इन्फ्लेशन वो माना जाता है जहाँ पे प्राइजेस जो है एक स्टेबल तरीके से इंक्रीज हो रही है। ऐसा नहीं कि आज 10 रुपए की कुछ चीज़ है और 2-4 दिन में वो 20 रुपए की हो रही है और 2-4 दिन में फिर वो 30 रुपए की हो रही है, उसको हम बोलते हैं इन्फ्लेशन, जो एक अनहेल्दी इन्फ्लेशन। हेल्दी इन्फ्लेशन होता है जहाँ पे छोटे-छोटे, अ, टाइम में नहीं, बड़े-बड़े टाइम में हम लोग प्राइजेस में चेंजेस देखने को मिल रहे हैं। इसका मतलब क्या होता है कि ग्रोथ हो रही है। एक सोसाइटी या एक इकोनॉमी सिर्फ एक ही प्राइस पे अभी तक सस्टेन नहीं कर रही है, अलग-अलग प्राइजेस पे वो इकोनॉमी चल रही है। तीसरा पॉइंट है this approach involves establishing coordination between various policies of the government so that a planned growth rate to be achieved. तो ये चीज़ जो मैंने पहले भी बोली है कि ग्रोथ जो है या Balanced Growth की हम बात करते हैं, डेवलपमेंट की बात करते हैं, तो सिर्फ इकोनॉमिक स्ट्रैटेजी से नहीं बनती है। यहाँ पे गवर्नमेंट इन्वॉल्व होती है, गवर्नमेंट को भी कुछ अच्छी पॉलिसीज़ बनानी पड़ती है। किस तरीके की पॉलिसीज़? एक प्लान्ड पॉलिसी बनानी पड़ेगी जहाँ पे सारी चीज़ों को वो एक अच्छे से कोऑर्डिनेट करके वो लोग आ, का इकोनॉमी को दे सके कि एक बूस्टर की तरह मिल जाए, जहाँ पे गवर्नमेंट भी काम कर रही है, लोग भी काम कर रहे हैं, जिसकी वजह से क्या होता है हमको एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिलती है, जो कि हमने बहुत कॉमनली सुना है, सबका साथ और सबका विकास। तो ये सबका साथ जब तक नहीं रहेगा वैसे ही सबका विकास भी नहीं कहलाया जाएगा। तो ये थे important characteristics of balanced growth. Thank you.